भगवान श्री सत्यसाई बाबा ने सम 1984 के अगस्त और सितंबर महीनों के दोरान शीमत भगवद गीता पर 34 महतपूर्ण प्रोचन प्रदान किये। ये प्रवचन गीता के सार को विवित सरल उदाहरनों के माध्यम से निरुपित करते हैं, जो प्रतेक साधक के लिए अत्यन्त उपयोगी हैं। अब आप भगवान बाबा द्वारा दिनांक 4 अगस्त 1984 को दिया गया प्रवचन सुनेंगे। अपने इस तीसरे प्रवचन में भगवान श्री सत्यसाई बाबा भगवत गीता के 12 हमें अध्याय भक्त योग में सब प्रेम हमें समझाते हैं। कि किस मार्ग का अनुसरण करने वाला भग्त भगवान के लिए अत्यन्त प्रिय है और इश्वरीय प्रेम को प्राप्त करने हेतु भग्त को कैसा व्योहार करना चाहिए। साकार निराकार तत्तों के अंतर को अत्यन्त मार्मिक एवं हृदय स्परशी उदाहरणों के माध्यम से स्पष्ट करने के साथ स्वामी यह भी सप्रेम समझाते हैं कि किस प्रकार सगुणों पासना क्रमशह अनेक परिनतियों को प्राप्त करते हुए निर्गुणों पासन में प्रवेश करती है विगत अध्याय में विशलेशित आकाश त्रय को एक नए द्रिष्टिकोंड से हमें दर्शाते हुए स्वामी उनके महत्तों को और भी स्पष्ट करते हैं सगुण निर्गुणों पासना में नहीत जटिलताओं को स्वामी ने अपने इस अम्रित तुल प्रवचन में सामान ने भक्तों के लिए बहुत सरल बना दिया है भक्तों के प्रति स्वामी की अपार करुणा का यह एक उत्तम उदाहरण है भक्ति माम में प्रियो नरहा इदि भगवत वाड़ि भक्ति माम प्ति कलीन वाड़ि में नाकू प्रियो नरहा अट्टिवाडे नाभीष्टू अनका बत्ति कलीकिन वाड़ि नाकू इट्टूडू अनि दीनियों कंदरार्त्तमू प्रपश्चमलो मानवडू अने एक विदमुलाईने कुँटी पलमुलनू स्वेकरिष्थ्थुन नाडू धन, कनक, उस्तु वाहनादुरनू और जिस्थ्थुन नाडू गौरवा प्रत्तिष्ट पदवलन कुडनू वंदकलू तुन नाडू इव अन्नी कुडनू छणपंगुरमलनी तुन्ति सत्यानी पंडेंडव अध्यायमलीना भक्ति योगमुनंदू निरूपिस्थु वच्चिंदी भगवत गीता भक्तिमान में प्रियो नरहू यह इश्वर की मानी है जिसमें भक्ति होगी वही मेरे लिए अत्यंत प्रिय है यही इसका तात्परी है संसार में मनुष्य अनेक प्रकार के फलों को स्विकार कर रहा है धन, संपत्ति और अनेक प्रकार की वस्तूओं का संचय कर रहा है यश और प्रतिष्था के साथ पदों को भी प्राप्त कर सक रहा है भगवत गीता के बारह में अध्याय भक्त योग में इन सब तत्तों को नश्वर निरूपित किया गया है प्रपंचमलो मनमू पंधवलस ने ड्वंटिदी, महोजयलमय ने ड्वंटी, साय्ज्यमय ने ड्वंटी, सारसहितमय ने ड्वंटी, अमुल्यमय ने ड् ven 你 वज्यमो भगवत पृती आए ते इक्थी प्रेमा मनप ए मार pizzमनंधू लविस्थन्दी ये मार्ग मनम अनसर इंचादी आनि योच इंचादी इस संसार में हमें अत्यन्त उज्वल, सायुद्यसम, सारपूर्ण और अमूल्य हीरे के समान इश्वर के प्रेम को प्राप्त करना है परंतु ऐसे प्रेम को हम किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं इसके लिए हमें किस मार्ग का अनुसरन करना है इस तथ्य पर हमें विचारना चाहिए चेत्रमनु परिशुद्धमु सेयका विद्धुन नाटिन अप्डु पंटलु पंडव। अदे विदमुगने सुधेच्छेत्रमननु अहंकारमने चुँटि इस दुष्टसम्वन्दमैने चुटि विशमननु दूरमु गाविंचिन अप्डे आप्मानंदमने चुटि पंटार मनकुल अभिस्तों। दीन ने भगवद्गेते यंदू देहादिमारमनु दूरमु गाविंचिको वाली अनि बोधिस्तो वच्चिन्दी बक्त्रिवगों। मानवोडु बगवध्वन्द्वु नि प्रेमिंचिन अड़्टुगा भाविंचिको नॉकाली तद्द्वाराल अभिंचेटुए टुम्टि पलितमु सून्यं। बगवंतर नन्न प्रेमिस्थुन्न आड लेदाने एक विश्यमु तदानमेन लच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् निनंतरम उत्रुप्तुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद खेत को साफ किये बिना बीज बोने पर फसल नहीं उगती है इसी प्रकार हिर्दय रूपी छेत्र से अहंकार और बुरे विशयों को निकालने पर ही आत्मानंद रूपी फसल प्राप्त होती है इसी तथ्य को देह संबंधी अभिमान को दूर करने के रूप में भगवत गीता के भक्ति योग में उपदेश के रूप में दिया गया है मानव विचार कर रहा है कि वह इश्वर से प्रेम कर रहा है परन्तु इससे प्राप्त फल शून यही है प्रधान लक्ष यह है कि इश्वर मुझसे प्रेम कर रहा है या नहीं तुम्हारे इश्वर से प्रेम करने पर भी यदि इश्वर तुमसे प्रेम नहीं करता है तो फल शून यही है फिर इश्वर के प्रेम को प्राप्त करने का मार्ग क्या है भक्ति योग कहता है कि संतुष्टह सततम इतना ही नहीं गीता ने दिढ़ निष्चय pract का उपदेश भी दिया संतुष्टह सततम अर्थात सरवजा संतुष्ट त्रिप्त रहना चाहिए किर्टन और संकीर्टन इन दोनों में कुछ अंतर है संयक कीर्टनम संकीर्टनम कीर्टन अर्थात गाने में कंठ और होटों से कुछ वाक्य निकलते हैं हृदय से पसीज कर पूरे आनंद और स्वेच्छा से तथा निर्भीकता के साथ निकलने वाले गान को ही संकीर्तन कहते हैं संकेत्रमनेट्ट्ट्टिगा येकिजंगा चेप्टारू अधे बितिंगें संत्रुप्थि कुटनू अधे गेमलं कुदय स्तायी नुञ्दी स्यास्षथमय नेक्टिजिगणू सर्थमय नेक्टिगणू परमय नेट्पूपपूले नेट्वूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपू नेट्वूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपू usu आण्तर में सतवार्टैम। जयापजे मेलोकु लोंगका, मानावभिमानमेलोकु कोंगका, शुकदुककमु पोंगका। इस था पहत्ता में परप्ताम। पहत्ताम है कि ? अने पर पहत्ताम, पहत्तियद क निपकून में परप्ते है? एक्ति कूर्पुनू कलुगन अट्वन्टे दि अधी निष्चलमय निर्मनमय उंड़ एट विंट विंट वक्का रेम तत्तमुनके संत्रुप्ति अनिकुडनू भाविंच वच्छुनू इसी प्रकार त्रिप्ति और संत्रिप्ति भी हैं। त्रिप्ति का संबंध पूरी तरह लोकिक बातों से हैं। यह लोकिक प्रवित्ति से संबंधित है। जिस प्रकार संकीरतन कहा जाता है। उसी प्रकार संत्रिप्ति भी हिर्दय से निष्ट, शाश्वत, सत्य और निवृत्ति से संबंधित तत्व है। संत्रिप्ति अपरिवर्तंशील है। किनी तत्वों से जुड़ा नहीं है। संत्रिप्ति अपरिवर्तंशील और अलिप्त नित्तता से युक्त तत्व है। जो भक्त है उसे लोकिक फल अथवा इसके विरुद्ध फल की अपेक्षा न करने वाली मानसिक्ता को अपने में बढ़ाना चाहिए। यही इसका तात्पर्य है। जय पराजय, मान, अभिमान और सुख दुख आदि के प्रति, आनन्दित होने अथवा दुखी होने की भावनाओं से अलिप्त रहने की समत्य पूर्ण भावना ही संत्रिप्ति है। अपरिवर्तंशील और अलिप्त रहने की भावना को ही भक्ति कहते हैं। प्रेम जो निश्चल और निर्मल होता है उसे ही संत्रिप्ति माना जा सकता है भगवान का नुगरह जो भी हो प्रसाद के रूप में जो भी प्राप्त हो उसे प्रेम प्रसाद ही मानकर त्रिप्त होना चाहिए ऐसी संभावना से युप्त होकर समता का व्योहार करने वाले चित्त को ही संत्रिप्ति कहा जा सकता है अनेक विदम लेंपुटि मार्गमल लो दिर ने अनुभविस्थ्तादू जीवुदू इत्ती दुडमेन इत्ती दैरि सासमनु कोंता मंदी मेरु परवतमने विश्यमुलो महाँ धीरुडई युँटू इत्ती दैजे सासमुलु दुडशिक्ति वुडनु अनंतमेन इत्ती इत्ती विश्यमुलो कुड़नु दिर चित्तू लाई उँटार। मरिकोंदरु भयंकरमेन इत्ती भीकरारण्यमुलो प्रियाणम सेसेत्मुलों तीरुडई उँटार। दयाग आच्चिन्यमुलेकुंड इतरुड़ हिम्सिंची दनमनु प्रोगुतेश्कुने इत्ती विश्यमुनु दैतिसासम दुडशिक्तिलु कलिकी कुंतमंधी प्रवत्तिश्थुँटार। मानवत्तमने मरची दैवत्तमनु विस्वरिंची केवलमु उका दानवत्तम प्रवत्तिश्थुटार। द्रिड़ निश्चया यह सुद्रिड़, स्थिर और निश्चल रहने वाली भावना है। द्रिड़ निश्चया यह अत्यंत महतो पूर्ण है। मनुष्य में द्रिड़ शक्ति, धैर्य और साहस सहज रूप में ही विद्यमान रहते हैं। जीव इस द्रिड़ता, धैर्य और साहस आधिका उपयोग विविद्प्रकार से करता रहता है। कुछ लोग इस द्रिड़ता और धैर्य का उपयोग पहाड़ों पर चढ़ने के लिए करते हैं। और कुछ लोग धैर्य, साहस और द्रिड़ शक्ति का प्रयोग अनन्त सागर को पार करने के लिए करते हैं, तो और कुछ लोग घने जंगलों में यात्रा करने वाले धीर होते हैं। कुछ और लोग दूसरों को घोर निर्ममता से प्रताडित कर धन इकठा करने में अपने धैर्य, साहस और द्रिड़ शक्ति का उप्योग करते हैं। मानवता को भूल कर, दिव्विता को विस्मृत कर, दानौओं की भाती क्रूरता पूर्ण व्यवहार करने में, कुछ लोग अपनी धीर्ता को धर्षाते हैं। इस द्रिरता और धीरता का उपयोग अच्छे धंसे किया जा सकता है और बुरे धंसे भी किया जा सकता है अपने ही भी किया जीकाप च्छे में किया जा सकतार विष्य। वाल्मी की जब रतना कर था तब उसने अपनी द्रिडशक्ति, धैर्य और साहस सबका उपयोग बुरे मार्ग में ही किया था सब्त रिश्यों के संपर्क में आने और उनके उपदेश पाने के बाद उसने अपनी द्रिडशक्ति, धैर्य और साहस सबको राम नाम में जोग दिया इसलिए वाल्मी की रामायन दाता और करता बन पाया अतह मानव की द्रिडशक्ति का उपयोग लोकिक और सांसारिक विशय संबंधी व्यवहारों में लाने की अपेक्षा, इंद्रिय संयम, दैवी अपेक्षा और दिव्वता पूर्ण प्रपत्ति के मार्ग में उपयोग में लाने पर मानवता सार्थक होगी इससे मानवता को एक विश्चिष्टता प्राप्त होगी भगवदBlackी गीतने ओष्टतो अचिंदिक सभुन साकारम ले लेका, निर्गून निराकारमनवनो पंदा ले込। देहाभिमानम उंडिननत वरक। देह anni ब्रांती टिनननत वरक। सभुनकिन निर्गुनक्त्ष्वानिकानी निराकारास्थ्वानिकानी भक्ति योग ने सगुण उपासना और निर्गुण उपासना के बारे में उपदेश दिया सगुण निर्गुण उपासना साकार निराकार इनमें से क्या उत्तम है और क्या साधकों के लिए नितान्त अनावश्यक है इनका उपदेश भगवत गीता ने दिया सगुण साकार के बिना हम निर्गुण निराकार को प्राप्त नहीं कर सकते हैं देहा भिमान और देह संबंधी भ्रह्म के बने रहने तक मानव निर्गुण अत्व और निराकार तत्व को प्राप्त नहीं कर सकता है देहा भिमान और लोक संबंधिय भिमान के पूरी तरह समाप्त होने पर ही मानव निराकार निर्गुण ब्रह्मत्त को पाने के योग्य बनता है नेनु देहमू, नाको देहमो कटे कलदू, नेनु मानवाकार नि अने चुटि भाव मुल्दी नन तवरकु कोड़नू, मनको निराकार मरेकुण ति ये मात्रम कोड़नू साधिंचुद आने की यट्टि वारिक एना साध्यमकार। पुन हिर्मे Tal ने उ देहमा नननु क्रिष्णुदू, देहार भीमान अउन त वरकु नेनु झेहमू, नेनु अन पुम्दी आनेज़्धु जा निनु तवरकु एनेृु साधिंचुदा मु तुम्कार। मैं शरीर हूँ, मेरा एक शरीर है, मैं मानवाकार में हूँ, जैसी भावनाओं के बने रहने तक व्यक्ति चाहे जैसा भी क्यों नहीं हो, निराकार तत्तो को पाना संभव नहीं है। इसलिए श्री कृष्ण ने देहम माम कहा, देहा भिमान और मैं शरीर हूँ, जैसी भावनाओं के बने रहने तक इस निराकार तत्तो को प्राप्त करना कदापी संभव नहीं है। जो भक्त और साधक हैं, उसे सबसे पहले सगुन साकार की आराधना करनी चाहिए। कुछ समय तक इस साधना के जारी रहने के बाद इसी सगुन साकार को आधार बनाते हुए निराकार तत्तो में प्रवेश किया जा सकता है। चाहिए निए निक स्वाप शुटनतों नियु आराधन जहीम प्र ज proseंए निक सी नियुम क साकारम अचों, कारी विश्यस्वपम करनी वक्श साकारम है। कि युट अजय को अधिमत समय सराधना करनी बूत आकाशम उटकी निक इसम्ना के दिक्ध रिण video- değil Standard आरहिंस फिट को अपन पूई नओ कोईना नी उननी मना स्वप्न अवस्त्री ऊच भोच्छ इश्थुमुंताय। जाठत्त अवस्त्री ऊदु उन्कों इंद्रियमुलrik प्रभावमों अदिकंगा उठ्टुन्दी। तक यह सपना वस्ति यंदू इंद ये प्रभावु लेक पयन पटिकनी मनो प्रभाव मुछ तूटा दि अज ए कारण सुषिप्थिय अवस्ति यंदू मनस्र पुड़नू लीनमय पोचूंदी विश्व सरूप की आराधना की जा सकती है एसी भी भावना की गई परन्तु विश्व रूप भी साकार ही है विश्व सरूप भूता काश है विश्व विराट सरूप चित्ता काश है इन दोनों से परे मन और इंद्रियों से भी परे जो उस्तर है वही चिदा काश है जागरता वस्था में जिनका अनुभो प्राप्त करते हैं, वे सभी नहीं, परन्तु उनमें से कुछ तो सुपना वस्था में दीख पड़ते हैं जागरता वस्था में मन और इंद्रियों का प्रभाव अधिक रहता है, सुपना वस्था में इंद्रियों के प्रभाव के न होने पर भी मन का प्रभाव होता है, वही कारण सुरूप सुशुत्ता वस्था में मन विलीन हो जाता है यह द्रिश्य कल्पित इंद्रिय प्रभाव ही भूता काश है, मानसिक प्रभाव से युक्त प्रवृत्ति ही चित्ता काश है, मन और इंद्रियों का सम्मिलित स्वरूप ही चिदा काश है, इसलिए शायद सुशुपता अवस्था में ही इस निर्गुण निराकार तत्व की भावना की जा सकती है सर्वदा साकार को ही आधार नहीं बनाये रखना चाहिए, साधक के लिए साकार और निराकार दोनों अत्यनत आवश्चक हैं, जैसे पक्षी के दो पंक होते हैं, गाड़ी के दो पहिये होते हैं, मनुष्य के दो पैर होते हैं, उसी प्रकार भक्ति के प्रभाव से यात्रा करने वाले साधक के लिए साकार और निराकार दोनों आवश्चक हैं, पहले एक, फिर दूसरा, पहले एक, फिर दूसरा, इस प्रकार बारी-बारी से साकार और निराकार के आधार पर यात्रा करने पर ही सानिध्य रूपी गंतव्य तक पहुँचना संभव हो सकता है, परन्तु साकार तातकालिक है जबकि निराकार शाश्वत है इसके लिए एक छोटा सा उदाहरण हमें परन्ते कोड़िने ट्वन्ट थे इक रम धिमितम थो खूड़िने ट्वन्ट थे आईते इसगार कोड़िने परन्ते निलेयमें इन वेल अग्तिर स्वामी निल्चि पूएयाद। वेवलमू इनी बाश्यमें पिदृष्टिलो जाक्रत अवस्ते लो चूचिन अपडू नीर अंदर कुडनू प्रशांथिनलेयम हारू जीविश्थुन्नारू, निवसिश्थुन्नारू कानी मीर मीमी इन ग्रावमुनक कवेल्डी मीरू चुचिन जिन अपडू नीराकारत अवस्ते लो चुचिन अपडू जीविश्थुन्नारू यह क्टुर चिंतिंजिना कुड़ मूँ इक दृष्ष्यो उमी लो स्यासुतन गांजेर कोईदे। कनुका जाक्रत तवस्ते लो मनु अनुभोविंच जेनकतार इक चित्ता कासमने तो निराकारतथ्व मनू निर्णातव निर्णातवनु निल्ची पोईदे। इस प्रशान्ती निलियम के मंदिर में लगभग एक हजार लोग बैठें। यह स्थिती एक घंटा या डेड़ घंटा जारी रहेगी। इस प्रशान्ती निलियम में तुम सब के साथ मैं भी हूँ। सभी लोग इस हौल के अंदर बैठें। यह समय सीमा से और कर्म से भी संबद्ध है। परंतु तुम अपने अपने गाउं को जाने के बाद इस भावना का स्मरण चित्ता काश में करोगे। तो तुम जान पाओगे कि यह प्रशान्ती निलियम स्वामी और इतने हजार लोग तुम्हारे सामने प्रकट हो गए है। जागरता अवस्था में बाह्य द्रिष्टी से देखने पर पता चलेगा कि तुम सब प्रशान्ती निलियम में ठहरे हो। परंतु तुम अपने अपने गाउं को जाने के बाद विचारने पर यह प्रशान्ती निलियम तुम में ही होगा। इस प्रशान्ति निल्यम में तुम्हारे रहने का समय मात्र एक घंटा ही है, परन्तु यह प्रशान्ति निल्यम जीवन भर के लिए तुम में शाश्वत रूप में प्रतिष्ठित हो गया है, जब भी तुम विचारोगे तो यह द्रिश्य तुम्हें शाश्वत रूप में द निराकार तत्व हम में शाश्वत रूप में स्थिर हो गया है। इस साकार तत्व का अनुभोप्राप्त किये बिना निराकार तत्व हमारे चित्त में स्थिर नहीं हो सकता है। अतह साकार सगुणों उपासना के आरंभ करने के बाद ही निर्गुण निराकार तत्व हृदय में शाश्वत रूप में प्रतिष्ठित होगा पधमनको इध आकारम हूँ आर अनि गुर्थि ची थरवात इअ आकारम लेक्कपई अपनिके नी खुर्ची नेट सब्सक्रानों झाय थी अकच्सुल निर्च अच् ke चोनीयेदवर कुडनों इच्छम नेलेच्षकुनियें तर अकारम वीने तीराघी ॥ एक बच्चे को कुरसी का शब्द सिखा रहे हैं, कुरसी शब्द बताने के बाद उस बच्चे को उसका आकार मालूम नहीं होगा अतह कुरसी का एक आकार दिखा कर उसका एक चित्र बना कर उसके नीचे यह कुरसी है शब्द लिख कर बताने पर बाद में वह जब भी कुरसी शब्द सुनेगा तो उसके सामने आकार के नहोने पर भी वह जहां भी हो उस कुरसी शब्द को समझ पाएगा कुर्शी शब्द के अर्थ को समझने तक इस खर आकार का होना अत्यन्त आवश्यक है अतह कुर्शी का आकार खर है और उसका अर्थ अक्षर है अतह अक्षर अर्थात शाश्वत को खर अर्थात नश्वर ने ही निरूपित किया है दैवत्व अक्षर सोरूप है परंतु इसके लिए आकार को वाधार बनाना अत्यनत आवश्यक है परंतु सभी में द्रता नहीं होती है इश्वर है कि नहीं यदि है तो कहां है फिर आखों को क्यों दिखाई नहीं देता है क्या यह सत्य है या सत्य अत्वा यह कोई भ्रह्म है या कोई कल्पना जैसी भावनाओं में मानव डावाडोल होता रहता है ऐसी संदिख्धता से बचने के लिए एक द्रिढ निश्चय अर्थात आस्था को बढ़ाने के लिए एक आकार को आधार बनाना चाहिए इसके लिए एक छोटा जाओ दाहरन इसनейств पर भीपे, पर दिए अर्था आस्था उक परीज़ कर दाहरान और अर्था उप्धता आस्था खावना की निए प्रणाखता आस्था उडिएं प्रश्न यह के इश्वर है की नहीं? इस प्रश्न का सही उत्तर शब्द इश्वर ही है. यदि इश्वर संबंधी आकार ही नहो, वस्तु ही नहो, तो शब्द इश्वर कहां से आया है? जो वस्तु नहीं है, उसका नाम भी नहीं हो सकता है. यदि नाम है, तो वस्तु भी है? अतह शब्द इश्वर ही इश्वर के अस्तित्तो को सुष्थिर करता है. यह एक टमलर है, टमलर एक शब्द है, इस शब्द का अर्थ ही यहां आकार है. शब्द को पद भी कहते हैं, प अतह इस जगत में जो भी पदार्थ है वह उस शब्द का अर्थ ही है शब्द कुर्सी का अर्थ यह आकार ही है पद का अर्थ द्योतित कराने वाला ही शब्द है अतह पद और शब्द का समन्वित स्वरूप ही पदार्थ है इसलिए यदि इश्वर ही न हो तो इश्वर शब कैसे अस्तित्तों में आएगा कि अचस्तितosaur contemplative अंदू आकारा अमें साज्य में एपता के आपरी में साध्या के अधा सतमने विजयात्तित शुए एक्ष। जोनgets कि दोड़री ठीश कुंधा। आपरी में इन्नी पदमनेक। सुछाबस नाव का्थाभова डेखाभ Niger ब שמע आप को सुछाबस. प्रणतु तुम कह सकते हो कि कुछ अर्थ ही शब्द भी विद्द्यमान है उदाहरण के लिए एक शब्द गगन कुसुम है जिसका अर्थ आकाशिय पुष्प है गगन कुसुम शब्द तो है परन्तु आकाशिय पुष्प कैसे हो सकता है यह शब्द नहीं बलकि समास है दो शब्दों के मेल से यह बना है आकाश भी है और पुष्प भी इनके मेल से ही यह समास बना है इसी प्रकार इस द्रिश्य कल्पित जगत में बिना किसी आकार के कुछ का होना संभव नहीं है तुम सब पढ़े लिखे चात्र और अध्यापक हो तुम एक डिक्ष्णरी लो इस डिक्ष्णरी में अनेक शब्द हैं जिन में से प्रत्तेक का कोई आकार है या नहीं इस डिक्ष्णरी में गौड ऐसा एक शब्द भी है यदि इश्वर नहीं है तो इस शब्द को इस डिक्षनरी में क्यों रखा गया है अतर चाहे तुम देखे हो या नहीं देखे हो चाहे तुम्हें इसका अनुभव हुआ हो या नहुआ हो परंत यह शब्द ही इस आकार का स्वरूप है यही साक्षातकार है पहले आकार आता है बाद में शब्द यदि कुर्सी का आकार ही न होता तो शब्द कुर्सी कैसे आता अतर पहले साकार और बाद में निराकार साकार को त्याग कर निराकार में प्रवेश करना कदापी संभव नहीं है जोपल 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 आकारमेन दारंग तयारे इप रो Nep hours aade रेन दारंग, इप रोगमेन उघ्णार कमी पर रहे पोड़नये अपनी लीजो कपके देजिया मुन एक छोटा सा उदाहरण ये एक तकिया है इसके उपर क्या है इसके उपर कपड़ा है और इसके अंदर कपास है तुम बाहर जो है उसे कपड़ा और अंदर जो है उसे कपास कहते हो परंतुम मैं दोनों को कपास ही कहूंगा क्योंकि कपास ही धागा बना और उससे कपड़ा कपड़ा साकार है और कपास निराकार इस तरह निराकार से साकार और साकार से निराकार इन दोनों की एकता में विद्धिमान तत्वी दिव्यता अर्थात दैवत्व है परन्तु जब उपयोग की बात आती है तो हम कपास से पीछ टेक कर बैठ नहीं सकते हैं इसलिए हम अपने प्रयोजन के लिए कपास को ही आकार के रूप में लेकर विभिन प्रकार से उसका उपयोग कर रहें ए 사संओना के नहीं सकते हैं परनी ही Ox cuerpo, प्रस्प्ण है निये पृदयी में लेक में लेकर शामार्त कर रहें लेक में लेकर घ्ट, यृद acabou किसे अपजलेश्य़क सतमने दे मौटेश्धिवते हैं जद्धिश्फवश्व प्रके रहें जब तक मैं शरीर हूँ जैसी भावना हम में होगी तब तक इस साकार को छोड़ना संभव नहीं है साकार की आराधना में हम अनेक पूजाएं कर रहे हैं सोलह प्रकार के उपचार कर रहे हैं कई प्रकार के फूल ला रहे हैं जल से अभिशेक कर रहे हैं कई अर्चनाएं कर रहे हैं धूप दीप नवेद्यादी समर्पित कर रहे हैं। यह सब मात्र साकार संतुष्टी है। परन्तु जब इसे निराकार हिरदय में प्रतिष्ठित करेंगे और जब देह भावना त्याग देंगे तब अनेक प्रकार के भावना सुमनों से इसकी पूजा करेंगे। लेकिन जब तक साकार की आराधना करते हैं तब तक चमेली, मोग्रा, गेंदा, गुल्दावदी जैसे फूलों का उपयोग करते हुए इश्वर की पूजा करते हैं। परन्तु ज्यातव्य है कि पूजा करने वाला शरीर और पूजा में उपयोग में लाए जाने वाले फूल सभी नश्वर ही हैं। परन्तु निराकार की आराधना में उपयोग में लाए जाने वाले फूल अलग से हैं। अहिंसा प्रथमं पुष्पं पुष्प मिंद्रिय निग्रहं ख्षमा पुष्पं शान्ति पुष्पं दया पुष्पं सत्य पुष्पं तपह पुष्पं ये सब निराकार की आराधना से सम्मंधित पुष्प हैं परुपने मनमु इए उन्नतस्तायिक पोय अंद वरक्कोड़नु इए उक्क निवुर्त्ति मार्गमुलो प्रभेशिंचे अंद वरसुनु इए उक्क प्रवुर्त्तिन मात्रम वल्लडान के मेलुकाज। इए अधारम चेशकोने पन्रिंडव अज्यायमनु बध्तियोगमुलो बध्तियोकक गुणगणमुलों मात्रमे एविधंग अवरुति पर्चकोवाली अने चुन्तिने गीताचारी बोजिंचार। अधारम चेशकोने चुन्तिने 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 चुन दैथ्य कुमारुडू, माटि माटिकिन ओ पन्नगस्याई, ओ दनुजवण्यन, ओ महासन्य अपर्ण, अनि वरिंचे गानी, स्वरिंचे गानी, ता तन्नुन निरुति, भयकंप समीत उडुकाडूू, ओ वरा, अनका येम्टी, यलांती बादलसमयम नुदुकानी, यलांती क परिष्ट उच्याडिकानी, खंटि मीरु पिट्टू को लेदु, बादलको ये मात्रमों का उकासमन, इवलेदु, इवी बाधलयायनी, ओ हिंचलेदू, कानुकने प्रहलादूनी, सततम योगिन हाला, अतनों देहदारी लेजन अपटिकिनी, लवकिकमेन कुन्टी जगस् अतह, जब तक हम उन्नत अस्तर तक नहीं पहुंचते हैं, जब तक निवृत्ति के मार्ग में प्रवेश नहीं करते हैं, तब तक प्रवृत्ति के मार्ग को छोड़ना असंभव है, इसी के आधार पर गीताचारे ने बारहमें अध्याय के भक्त योग में उपदेश दिया, कि भक्त को अपने में सद्गुणों का विकास कैसे करना चाहिए, भक्त को सतत शांत सुभाव का होना चाहिए, दिढ़ निश्चय वाला होना चाहिए, सदा संतुष्ट रहना चाहिए, अपने हिर्दय में कदापी किसी भी प्रकार के दुख अथवा चिंता को स्थान नहीं देना चाहिए, इसी लिए श्रीमत भागवत भक्ती और प्रपत्ति के संदर्भ में प्रलाद को एक आदर्ष्च चरित्र के रूप में प्रस्तुत करता है, प्रलाद पर जब भी राक्षसों ने तलवारों से वार किया, तो वह सदा, हे पन्नग शाई, हे दनुज भंजन कहकर स्मरण मात्र करता रहा, न उसने आशू बहाए, न ही भैभीत हुआ, इसका तात्पर ये क्या है, कष्ट जितने भी भयंकर हों, तुख जितने भी असहनिय हों, परन्तु प्रलाद निरंतर इश्वर का स्मरण ही करता रहा, उसने कभी आशू नहीं बहाए, और नहीं दुखी हुआ, वह इन्हें कष्ट ही नहीं समझा, इसलिए प्रलाद को सततम योगिनह कहा गया, वह लोकिक जगत में ही था, लोकिक वासनाओं के मध्य में ही था, परन्त उसमें रत्ती भर भी वासनाओं का प्रवेश नहीं भी आशू पर रन्त, दोप, ताप, इष्य, असुय, चाडियों इलाँनित दुर्कुणमु यमात्तम कोड़नु तो यमलोग प्रवेश नहीं रादु प्रदानमें पुण्टि वक्का शत्रुमनू नहीं कुन्नारु, गोपमु, असुय, द्वेशमु इंका अने के विज इसलिए एक भक्त के हिर्दय में क्रोध इर्ष्या द्वेश चुगली जैसे बुरे गुण प्रवेश नहीं होने चाहिए भक्त के प्रधान शत्र चार हैं जैसे क्रोध, जलन, द्वेश और वासनाएं ये सब भक्ति मार्ग में प्रवेश की बाधाएं हैं इसलिए भक्त में सब के प्रती समभावना होनी चाहिए यदि तुम किसी से द्वेश करते हो तो समझो के तुम अपने आराध्य से ही द्वेश कर रहे हो अहंकार के वशी भूत होकर यदि किसी के विरुद्ध कोई कार्यवाई करते हो तो समझो के अपने आराध्य के विरुद्ध ही कार्यवाई कर रहे हो इसलिए भग्वत गीता में अद्वेश्टा सर्व भूता नाम के रूप में हमें चेतावनी दी गई है परिख़ पिति कानी इस आत्मान अंधो का नी दाइवत पृति कानी मनुकी वwed में लभेश्कते हो और छार्वी परत्योग में अधी प्रधानम एंधियुक के विden लो कर्वा देवासमानं गा भाव विन्च को वनी। केवलम अजवान के सहित प्रियोज नियेदू जीवुलम कुणं गवर विंचालिग हो जीवुलम कुणं प्रेव इंचालिग। देवन नी पोजिंचितम ु जीवुलनी इमसिंचितम। जिस प्रकार खेत को साफ किये बिना बीज बोने पर कोई फसल प्राप्त नहीं होती है उसी प्रकार चित से दुर्गुणों का निर्मूलन न होने पर चाहे कितनी ही साधनाय क्यों न करें परन्तु हमें आत्मानंद और दैव प्रीति प्राप्त नहीं होंगे भक्त योग में इश्वर की पूजा करने मात्र से कोई प्रयोजन नहीं है सबको इश्वर के समान मानना चाहिए सभी जीवों के प्रति आदर और प्रेम रखना चाहिए इश्वर की पूजा करना और जीवों को तंग करना क्या यह भक्ति का लक्षन हो सकता है? यह तो अज्ञान का ही प्रतीक है ऐसे लोग भक्ति के मार्ग में कदापी प्रवेश नहीं कर सकते हैं भक्ति योग में और क्या सीखना है? भक्तों को किन बातों का अनुसरन करना चाहिए? समय का सदुपयोग कैसे करना चाहिए, कर्मों को कैसे सार्थक किया जा सकता है, इस शरीर और समय का उपयोग किस विधी करना चाहिए, इत्यादी के बारे में आगे बताऊंगा उपसंगार स्वामी ने अत्यंत सरल उधारणों के माध्यम से सिद्ध किया कि सगुणों पासना का महत्व निर्गुणों पासना में तलीन होने का उत्तम साधन है अभी आपने भगवान बाबा द्वारा शीमत भगवत गीता पर दिनांक 4 अगस्त 1984 को दिया गया प्रवचन सुना